दुनिया की सैर करें हम बादों की इस रेल में दुनिया को हम स्वर्ग बनाएं खेल खेल में खेल खेल में पहला वादा भूद भूद कर तेल बचाएं जल है जीवन आओ सत को ये समझाएं तूजा वादा पेड़ों पर्टों फूल खिलाएं शुदावा से दुनिया को मेकाएं एनरजी देती हम को जीवन जीवन नहीं कवाना है खोल कर हर पिंजरे को हमें हर पक्षी को उड़ाना है एक ठंकल एक कसम आज हम उठाते हैं संड़चं का दीव जलाते हैं आंखों में है ख्वाव अने को इन बच्चों की रेल में दुनिया को अप्सुर का बनाएं खेल खेल में खेल खेल हैं पद्लो दुनिया नमस्कार मैं हूँ विशाल और मैं हूँ अनु मनोरंजन जानकारी और एक्साइटमेंट पहुंचती है अपने चरम पे और शुरू होता है वो करिक्रम जिसका नाम है खेल खेल में बदलो दुनिया अचानु एक सवाल पूछता हूँ पूचो पूचो नेरंदो क्यों डर गया है डरने वाली बात क्या है मैं तो यह सोचना था कि अगर तुम्हें जवाब नहीं है तो सवाल पूछने का मतलब ही क्या ओ वेरे सिंपल तो फिर अपने सवाल का जवाब भी खुदी दे देना अच्छा यह बताओ कि यह पेट्रोलियू और एक कोईला क्या चीज है ओ वेरी सिंपल हमारी पारंपरीक उर्जा के बहुत यह अच्छे स्तूत है तो मैं पता है कि जब इनकी डिसक़वरी नहीं हुई थी इनकी खोज नहीं हुई थी तो हमारी उर्जा का पारंपरीक पंप में छोटे मोटे ग्राव में अध्योग में ओकी मगर यह बाइव मास है क्या अब देखो अब जो खेतों में जो कुड़ा कचरा हो था ना मतलब लकडी पते डंठल अग्रों डेस्ट वेस्ट वो है बाइव मास विशाल यह सब तो में फ्री में मिल जाता है रही हमारे यह इंत्रेक्ट करते हैं हमारी आजज लाई है टीम शक्ति जो आई है डीपी ईस जमू से हमारे तूसरी टीम बरक्षक जो आई है चिलन सीनर से कॉल कोटा राजिस्थान से इसके साथ ही हमारे साथ यहां स्टूडियो में हैं बहुत ही बढ़िया आदियंस और हमारी बहुत प्यारी स्कोरर बूंध जो आम को पताने वाले हैं कि आज किसकी क्या हलत होने वाली है वॉल्कम बूंध वेल्कम वेल्कम तो साथ चलिए शुरू करते हैं हमारा पहला राउंड जिसका नाम है कुच कर दिखाना है दोस्तों हमारा पहला राउंड एक परफॉमेंस बेस्ट राउंड है जिसमें हमारी दोनों टीम्स एक एक करके आपके सामने सनक्षंग की हमारी मुहिम का कोई संदेश पहुंचाएंगी सबसे पहले आम अंतर्द करते हैं टीम शक्ति को क्यों रामू काका आखाश में कहीं अपनी अज़्की पतंग खुज रहे हो क्या नहीं बेटा देख रहा हो मेरी उमर के साथ साथ इस आकाश की ऑमर भी बढ़ती जा रही है ये मेरी तरह बुड़ा बुड़ा साथ सा यह लगने लगा है क्या हाँ काका वो आसमानी रंग हि ग या खुब चुरत होता था हाँ वेटा अरी बहन देखो तो नदी कितनी काली लग रही है सुना करते थे नदी तो नीली दिखाई देती है लेकिन हमने तो हमेशा से काली देखिए इन सब को क्या हो गया है बहन अरे बहन हुआ इन सब को नहीं हुआ तो हम सब को है आज हम कहते हैं आकाश काला क्यूं है नीला क्यूं नहीं नदियां गंदी क्यूं है स्वाच क्यूं नहीं पर क्या कभी हम ये सोचते हैं कि ये सब हमारे कर्मों की सजा भुकत रहे है मतलब हमारे कर्म हमने ये सब क्या कर के इन सब के साथ अरे यही तो हम जाने में अपने पैर कुलहाडी मार रहे हैं और यह नहीं समझ पा रहे हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है और जब प्रकृति अपने संतूलन के बिगरते रूप को बचाने के लिए सुनामी जैसा शोर मचाती है तो हम काम जाते हैं सिहर रुकते हैं पर क्या कभी खयाल आता है कि यह सब क्यों हो रहा है अरे यह देखो जब दुबई जैसी कांट्री में बरफ पढ़ने लगती है तो हम सब हैरान हो जाते हैं और स्पेशली देखने पहुंचते हैं अरे भई और जोगी करन और प्रदूशन कारी गतिविद्यां बढ़ रही है इससे आने वाले पचास वर्शों में धर्ति का तापमान इतना बढ़ जाएगा कि हिमाले पिघलने लगेगा क्या हिमाले पिघलने लगेगा हां तब तो गजब हो जाएगा और ग्लोबल वा्मिंग के कारण पूरी दुनिया ही बदल जाएगी यानि अंटाक्टिक और आक्टिक की बर्व भी जीजने की रफ्तार पर बढ़ सकती है यही नहीं ग्लोबल वामिंग के कारण तो कई वीप और टापू भी ढूप सकते हैं और तो और हिमाले के पिघलते गल जँछे हुए हैं हम हम तो इतने नादान है कि अपने स्वार्ध तक को भी नहीं समझ सकते और ड़क्रती को ही बदल दिया हैं हमने साधी के मौसमें गर्मी और तो और गरमी के मौसमें सर्दी होने लगज है हमने तो तो चरे व्रिक्ष लगाएं, जंगलों को नहीं काटें, प्रदूशिन ना फैलाएं, नदियों को स्वच रखें, तभी तो प्रकृति के कहर से बच सकते हैं, आओ, हम सब मिलकर ये परण करें, हर गर का आंगन हो व्रिक्षों के संग, हर व्रक्ति व्रिक्ष लिगा कर बदल करो जिंदगी में कुछ करो, मुझे देखो, 27 रुपे लेकर आय था इस शहर में, अब देखो, क्या नहीं है मेरे पास, क्रोडों की फेक्टरी, जमीन, जाइदाद, आलिशान, बंगला, हाँ चाहू ना जी, आप तो हर काम में आगे हैं, इस काम में भी आठ डालते हैं, सो पुर्या बनाने का काम, ऐसा कौन सा काम है, जो मेरा फल फूल नहीं रहा, अजी, अजी सुनते हैं, डॉक्तर, डॉक्तर ने, क्या हुआ, तुम रो क्यो रही हो, हिमांचु, क्या हुआ हिमांचु को, वो ठीक तो है ना, हिमांचु को डॉक्तर ने, कैंसर का शक बताया है, क्या, क्या कह रही हो तुम खेर, तुम चिंता मत करो मेरे पास खूब पेसा है मैं अपनी बेटे का इलाज अच्छे से अच्छे डॉक्टर को बुला कर अच्छे से अच्छे स्पताल में कराऊंगा वाह, चाओ ला जी, क्या बात है इसाच जहर दो, दूसरे से पैसा बहाओ ये क्या बाक्वास कर रही हो तुम डॉक्टर मैंने, मैंने अपने बेटे के इंसर के से दिया जी हाँ, आपका दिन पर दिन शैरों में फैक्ट्रियां लगाते चले जाना अपने आपको, नमबर वन पर पहुचाने का सपना क्या आपने कभी, अपनी फैक्टी से बाहा निकल के देखा था कि आपकी फैक्टी से निकलता, ये काला दूआ, क्या तर रहा है प्रदूशन बढ़ रहा है, इन बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों से और इसी कारण इतना तापमान बढ़ रहा है पर हम अपने सुखों के हवस में आस्मान की और नजर उठा कर देखते ही कहा है आप तो बस हाई हाई गर्मी गर्मी चिलनाते हुए अपने एसी रूम में आकर बेड़ जाते हैं पर कभी नहीं सोचते के आज जल्वाई में अचानक गातक परिवर्तन क्यों होने लगा सही कहते हैं आप ये कालद हुआ हमारी सांसों में मिलकर हमें कैंसर कर रहा है पर जब अपने पर गुजरती है तब ही आखे खुलती है प्लीज प्लीज इन से क्यों से उगलते जहर को बंद कीजिए अब मैं क्या कहूं अपने आपको गुनागार अपनी ही बेटे का दोशी अपने बेटे के ही नहीं पूरे समाज के बलकि मैं तो ये कहूंगी पूरे देश के दोशी हैं आप अगर आपने अपनी फैक्ट्रियां शेयरों से बाहर लगई होती तो इतना प्रदूशन तो ना फैलता फैक्ट्रियों से निकलता ये गंदा कूला नदी नालों में डालकर निश्चिन तो हो जाते हैं पर कभी नहीं सोचते कि ये गंदा कुला नदियों को दूशित नहीं करेगा हाँ, हमारी ही फेक्टी में रंगाई होती है जिससे आसपास की सारी धटी रंगीन हो गई पानी बहबह कर पीने के पानी में मिलने लगा जिसने आसपास की लोगों को कितना नुक्सान पहुचाया कितनी मच्रिय मदी, कुछ याद है या खूल दे बस बस बस, अम मैं वादा करता हूँ नहीं मेरी फेक्ट्रों से निकलाव ये धुआ, इस शहर को प्रदूशित करेगा नहीं नदिनाला को दूशित करेगा इन्हें तो अपनी गल्ती का एसास हो चुका है क्या आपको भी? सांस स्वच्च हो, तो जीवन स्वच्च रहता है सांस उम्मे मिल जाए प्रदूशन, तो क्या होगा? आओ, मिलकर करें उपाए इस प्रदूशन को अपने दिवन से दूर होगा है भाई वाह, मानना पड़ेगा कि हमारे असल सांस नक्षन सिनानी तो हमारे बच्चे ही हैं, हमारी टीम सी हैं चली चलते हैं ओडियन्स के पास जानने के लिए कि उन्होंने टीम शक्ती को कितने अंक दिये हैं और अब देखते हैं कि रक्षर के लिए औडियन्स के पास क्या मार्थ है तो चली चली चाव औडियन्स से अपना वर्डिक सुना दिया तो अब चलते हैं वूante के पास जानने के लिए कि हमारे इस रावन के स्कोर्स क्या है शक्ति टीम को मिलते हैं 630 पॉइंट्स और रक्षक टीम को मिलते हैं 490 पॉइंट्स मुकाबला भी शुरू हुआ है आगे भी बहुत टक्कर देनी है एक दूसरे को मगर इससे पहले कि ये टक्करी मुकाबला आगे बड़े हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद दिल दिल में पद्लो दुनिया पन्यवाद बुचावची काओ काओ शहर शहर फेली खुशी की नहर फेली खुशी की नहर मुस्कुराया घर घर सुनकर ये खबर बादा नहीं यकीन हद दर पाएंगे कैरोसीन बादा नहीं यकीन हद दर पाएंगे कैरोसीन नहीं जन कैरोसीन परियोजना चली शुरू करते हमारा दूसरा राउंड जिसका नाम है दुनिया बदनने की बाद टीम्स ये एक बज़र राउंड है और इस राउंड में आपको 100 मार्क्स दिये जाएंगे हर सही जवाब के लिए और गलत जवाब के लिए कोई भी नेगिटिव मार्किंग नहीं होगी लेकिन एक कैच है हमारा सवाल खत्म होने से पहले अगर आपने वज़र दबा दिया तो आप अपने पड़ोसी के लिए सबसे दादा लाबदाएक साबित होंगे चले इसाब हमारे को क्लिपिंग दिखाएंगे गौश से देखिए क्योंकि इसी पर अधारत है हमारे इस राउन के सवाल ये रहे क्लिपिंग वस्टर हमारे व्यक्तित्व का एक महत्पूनंग है पहनावे के तमाम अलग-अलग वस्टर अलग-अलग तरीके से हमारे व्यक्तित्व को निखारते हैं हमें रोज सच समवारने वाली ये इंद्रधनुशी वस्त्र शुरू में सिर्फ सफेद रंग के कपड़े होते हैं बाद में यही वस्त्र डाइंग मशीनों से रंग बिरंगे बन कर निकलते हैं डाइंग प्रोसेस में कपड़े को मशीन के अंदर ही कई घंटों तक घुमाना पड़ता है कपड़ों के रंगने का ये कारे कुछ वर्ष पहले तक इंपोर्टेड मशीनों द्वारा ही किया जाता था होरीजेंटल डिजाइन की ये डाइंग मशीन लंबाई में काफी बड़ी होती है सबसे पहले मशीन के सामने की और कपड़े को लोट किया जाता है फिर सक्षन फोर्स त्वारा इस कपड़े को नीचे की और एक पाइप में खीच लिया जाता है इस पाइप के माध्यम से ये कपड़ा मशीन के पीछे की ओर तक पहुँचाया जाता है यहां से ये कपड़ा फ्लोटिंग वैसल में चला जाता है इस वैसल में पानी भरा रहता है जिसमें तैरता हुआ ये कपड़ा वापस सामने की ओर पहुँच जाता है इस पूरे चक्र में पानी की काफी खपत हो जाती है सूरत के देवरेखा संस्थान ने पानी की खपत कम करने की दिशा में उलेक नियब प्रगति की है करने शुरू परदती में ज़्यादा पानी यूज होता है तो हमने टूटली प्रिंसिपल ही चेन कर दिया कि जिसमें फ्रोटेट करके कपड़ा आगे नहीं आवे मगर ग्रैविटी फोर्स से आए तो जो लंबा मशीन था, स्टेट था, पेरारल था जमीन से उसके बड़े हमने यूग कर दिया नए वर्टीकल डिजाइन वाली मशीन में फैब्रिक के मूव्मेंट के लिए ग्रैविटेशनल फोर्स की साहता ली जाती है इसके कारण डाइंग प्रोसेस में पानी का उप्योग बहुत ही कम होता है यहाँ पे पानी हमने एक किलो कपड़े पे जो 12 से 15 लिटर यूज होता था वो कम करके 2 से 3 लिटर पे लाए पानी का उप्योग कम होने से कई प्रकार की बचत होती है सबसे पहले पानी गर्म करने के लिए जो बहु मुल्ले फोसिल फ्यूल यानि कोल को जलाया जाता था उसका इस्तेमाल भी अब घट जाता है इससे अपने आप एर पॉल्यूशन कम हो जाता है फिर होरिजेंटल डिजाइन की इस विशाल मशीन में पानी को घुमाने के लिए जो इलेक्ट्रिक एनरजी खर्च होती थी नई मशीन में ग्रेविटेशनल फोर्स के उपयोग के कारण अब इलेक्ट्रिक एनरजी की 50 से 60 प्रतिशत तक की बचत हो जाती है कपड़े को रंगने के लिए जिन केमिकल्स का उपयोग होता है उनकी मात्रा पानी की मात्रा पर निर्भर रहती है यानि अब पानी की मात्रा घटने से इन केमिकल्स का उपयोग भी 50 से 60 प्रतिशत तक घट जाता है इससे वाटर पॉल्यूशन भी अपने आप कम हो जाता है और आप समझ सकते हैं कि अपने यहाँ कपड़ा का प्रोडक्शन मिलियन्स ओफ टन है तो मिलियन्स ओफ टन वाटर बचेगा, कोल बचेगा, आइल बचेगा और केमिकल बचेगा साथ साथ में पॉल्यूशन भी कम होगा और ये सबी को ट्रास्पर्टरेशन के लिए जो ट्रक यूज होती है जिसमें आइल यूज होता है वो भी ऑट्रोमेटिक कम बचाएगा आज देवरेखा की 6,000 मशीने विश्व के 18 देशों में काम कर रही है इससे पानी और बिजली की खबत तो कम हो ही रही है साथ ही साथ परियावरन को भी दूशित होने से बचाया जा रहा है इससे पानी की काफी खबत होती थी यही खबत होती थी लेकिन आपके जाब में कोई कमी निया इससे दर राइट आंसरा ओके सावल नमर दो अल सेट वर्टिकल डिजाइन बाली मशीन में फाबर के मॉममें की साहता ली जाती है छुख सें गरेकिन फोलो टॉट राइट आंसरा डाइट ब्सक्री पानी को गर्म करके उप्योग क्यूं किया जाता है कोले की खपत कम होती है जिसे प्रदूशन कम होता है तीम शक्ति आप रहा करना चाहिए है यह बाइद दूसिंगे लाइक ही दिवाटर वी निदे लिए लेस्ट अमांट ऑफ केमिकल्स और अन दाइज फॉर दर प्रोसेश वाइल आम सो सौरी आपने हमारे सावाल को लगता शायद ठीक से समझा ही नहीं आपका सावा हमारा सावाल था डाइंग प्रोसेस में पानी को गर्म करके उपयोग क्यों किया जाता है वो इसलिए ताकि फैब्रेक एकस्पांड हो और वो डाइक को आसानी से एब्सॉब करें दिस इस वाट वी वर लुगिएट नेवर्दलेस लेट्स लेट्स गोट पून जानने के लिए कि इस राउंड के स्कोर्स क्या है शक्त टीम को मिलते हैं 100 पॉइंट्स और अक्षक टीम को भी मिलते हैं 100 पॉइंट्स से पहले कि हम अपने अगले राउंड की तरफ जाए चलिए आपको लेए चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की तरफ पेट्रोलियम कॉंजरवेशन रिसर्च असोसियेशन अधिक्तन कार्मेर माता इसी गती पर चलाने का परमर्च देते हैं अपनी कारी की स्पीड की अनुसार ही गयर बदले पेट्रोलियम कॉंजरवेशन रिसर्च असोसियेशन पेट्रोलियम के प्रेक्ट्रोलियम के तो अपनी कार्म धिक्तन कार्मेर बदले पेट्रोलियम धिक्तन कार्मेर फ़ायशन इंट्रेस्टिंग राउंड जिसका नाम है देखो मगर ध्यान से इंट्रेस्टिंग जिसका नाम है इंट्रेस्टिंग अधित्रा गुट्रेस्टिंग जिसका नाम है इंट्रेस्टिंग जिसका नाम है Okay, so this was a clipping on parent-child relationship. Now team Rakhshak, you first say it. Don't stop. Don't stop. This round is not the round. You will be telling us about what did you see which was positive? पॉज़े बताना चाहिए तथा उनकी प्रोब्लम भी सॉल्व करने चाहिए पैरेंट्स को चाहिए कि बच्चों को अच्छी जानकारी देने वाले चैनल्स प्रेकने के लिए प्रेड़िट करें पैरेंट्स बच्चों को सही वा सटीक जानकारी दे जिससे उनका भविश्य उजवल हो सके और बच्चे यदि कोई चीज लेकर आएं उनकी जो परफोर्मेंसे उने दिखा हैं तो उने अपने कारे का बहाना लगा करके टालना नहीं जाहिए जिससे उन्हें हतोत्साहन होता है प्रोट्सान नहीं मिलता है आप सब्सक्राइब आप समने तीन से जादा कह लिए तीम रख्षक तीम शरक्ती आप हमें यह बताया कि आपने उस क्लिपिंग में कौन कौन से रॉंक एक्शन देखे 3 points Turn the father smoking on the child and this means that it happens to the health, ignoring the studies of child Instead of this he watches TV and instead he's giving first priority to the television That television is watching The next thing is that he is encouraging the child to speak lies for instance when there's a call for him and his doesn't want to attend his calls he gives his child to lie to the caller We did get the answer आपकी जो थीन पॉइंट्स थी बच्चों की सामने धुमरपान न करें यदि बच्चे हमवक करने में आपकी मदद बांगे तो ने मदद दें और बच्चों को छूट बोलने के लिए कता ही पुरुचायत न करें जवाब आपने अंग्रेजी में दिया मैंने क्योकार्ट्स ह बच्चों को सही कारेकरम जिन से शिक्षा मिले ये एक पॉंट आपने कही थी और एक चीज जो हम आपसे चाह रहे थे जानना वह आप नहीं कहाए वो थी बच्चे यदी गुम्सुम्या परिशान हो तो उन्हें पुरुचायत करें उन्से बैठें उन्साथ बात करें उन् वन एन फ़ पॉंट करेंट वी धिंक वी गिव यू फिटी पॉंट वैं ये तो विशाल हिसाब किताब किया हमने मगर वेरे ख्याल से चलते हैं हमारी बूंद के पास और उससे पूछते हैं कि स्कॉर्स क्या रहे शब्ति टीम को मिलते हैं थ्री हांड़ड पॉंट और रक चोटी सी बात किस कर सको हो मैं भूलो मैं तो यही कह सकूँ हूँ आप सबसे पैट्रोलियम पदार्तों को खर्च करो बरबाद नहीं जिसे आपकी घरवारियों का भी मैके जाने का प्रूग्राम बना रहे और आपके महारे घर की सांती बरकरार रहे संद्रक्षन की दुनिया में क्या प्रूपर हो गई हैं यह गैस सी एंजी की तरह प्राकरितिक तो होगी ही उसके मुकाबले सस्ती भी होगी इस गैस को प्योग राजधानी दिल्ली को प्रदूशन के खत्रों से बचाने की तुलना में एक महत्रपून कदम साबित होगा राजधानी में सबसे पहले इसकी श एससे इंटे बनाने के लिए जल्दी ही LNG गैस का इस्तेमाल किया जाएगा LNG के इस्तेमाल से प्रदूशन तो कम होगा ही उस द्योगों को भी इससे फाइदा होगा तो साब here comes a moment where we get to know क्या आज का विजयता कौन है चलिए फाइनल स्कॉर्स के लिए चलते हैं बून के पास शक्त टीम को मिलते हैं 1030 पॉइंट और रक्षक टीम को मिलते हैं 740 पॉइंट टीम शक्ति आपने तो हमारा आज को ये एपिसोड जीता ही है लेकिन टीम रक्षक आपनी है हमारी आज की विनर नमबर टू हमारे सभी पार्टिसिपेंट्स को मिलते हैं HPCL की तरफ से ये आकर्शक उपहार और दोस्तों आप से भी बातचीत हो जाए वो लोग जो अपने घरों में हमारा आज का सवाल वर्ष 1889 का भारत की ओल इंडस्वी में क्या महत्व है पहली बार LPG का उपयोग रसोई में शुरू हुआ पहली बार वहनों में डीजल का उपयोग हुआ पहले तेल कुएं की खोज हुई पहली रिफाइनरी शुरू की गई आपके जवाब हमें एक सप्ताह के भीतर मिल जाने चाहिए हमारा पता है पीसी आरे दस भीकाजी कामा प्लेस नई दिल्ली एक एक शुन्ने शुन्ने च्छे च्छे आप हमें 981177 1717 पर SMS भी कर सकते हैं सही जवाब भेज कर आप जीत सकते हैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पूरेशन लिमिटेड की तरफ से इनाम आज का इनामी पत्र हमें भेजा है मंजीत नंदन ने जिला औरंगाबाद बिहार से आप हमारे कारेकरम के नियमित दर्शक हैं क्योंकि इसमें उर्जा संरक्षण की जानकारी मिलती है और इसी से प्लेड ना पाकर आपने अपने घर में बायो गैस प्लांट लगवाया है जिससे इन्धन पर आने वाला खर्च कम हुआ है और बेकार पड़ी गोबर की गंदगी से छुटकारा मिला है मंजीत जी हम आपके शुक्र गुजार हैं क्योंकि आप हमारी संरक्षण की रह अपना रहे हैं हमारे एपिसोट नंबर 111 के सवाल का सही जवाब है भटिंडा सही जवाब भेशकर HPCL की ओर से इनाम पाने वाले भागिशाली विजेता है नीता रमनीक लाल पतीरा जामनगर से आकाश कोईल पुणे से इमेल द्वारा रविंद्र गुपता गुडगाउं से समस द्वारा सुरेश कुमार सूरी बाडुमेर से राहूलस भादरा पुणे से इमेल द्वारा प्रेम लता गुडगाउं से, दीपा दुआ दिल्ली से समस द्वारा, मुकेश विज सोलन से, अमित कुमार पटना से एमेल द्वारा, श्रीमति सी एच रेनू विजेवारा से, कृष्ण कुमार चौहान घाजीपुर से समस द्वारा, विद्या सागर सोनी मंडी से, बहुत बढ़ाई, तो चलिए साब, इसी खूबसूरत सुर्पे, हम आज के इस कारिकम को समाप करते हैं, आप से होती है मुलाकात अगले हफ़ते, तब तक के लिए, नमस्कार करते हैं, आप से, मुलाकात अगले हैं, तो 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 ऐसके घ्राइव बढ़ाई जबसके तो पारिकम के दो कि आप से रहें इसाएंतिें, आप जाए ओस तो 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 आप झाल झाल